Guys, welcome to my YouTube channel Namaste History. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसमें हम डिस्कस करेंगे basically National Commission for Schedule Caste and National Commission for Schedule Tribe. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं NCSC and NCST। अब देखो, सबसे पहले यहाँ हम बात कर रहे हैं तो किसकी कर रहे हैं? National Commission for Schedule Caste की बात कर रहे हैं। किसकी? National Commission for Schedule Caste. तो National Commission for Schedule Caste क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कैसी बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल, क्योंकि ये Article 338 में डिफाइंड है। नेशनल कॉन्स्टिट्यू-, National Commission for Schedule Caste कैसी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो कि सुप्रीम कोर्ट की कम्युनिटी को, सॉरी, जो कि शेड्यूल कास्ट की कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करती है और Article 338 of the Constitution of India इससे डील करता है। अब देखो, एक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने रेड कलर से मार्क किया है, मैं एक बार मार्कर चेंज कर लूँ। हाँ, the constitution provide initially the constitution provided for the appointment of a special officer for SC and ST under Article 338। तो क्या बोला गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन में पहले से ही, पहले से ये बोला गया है कि भैया एक स्पेशल ऑफिसर होना चाहिए for SC and ST welfare. दोनों की बात हो रही है, बहुत ध्यान समझना, दोनों की बात हो रही है, एससी और एसटी दोनों का स्पेशल ऑफिसर होना चाहिए अंडर Article 338, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में बोला गया, ठीक है। और स्पेशल ऑफिसर वो डेजिग्नेटेड, उसके नाम क्या होगा, उसे कमिश्नर बोलेंगे for schedule caste and schedule tribes का। बहुत अच्छी बात है। धीरे धीरे क्या हुआ, 1987 में ये बात, ये कहानी उठी कि एक आदमी एससी एसटी के वेलफेयर को नहीं संभाल सकता, इसीलिए इसको हम क्या करते हैं, एक मल्टी मेंबर कमीशन बना देंगे for the welfare of SC and ST. One member commission नहीं रहेगा, मल्टी मेंबर कमीशन रहेगा। तो ये डिमांड कब उठी थी? ये डिमांड उठी थी आपकी 1987 में। 1987 में गवर्नमेंट ने प्रेशर किया, अ, कि भैया ये ऐसा करो, अ, बहुत सारे प्रेशर आए कि भाई मल्टी मेंबर कमीशन बनाओ, इसे सिंगल मेंबर कमीशन इसको हम नहीं बनाएँगे, ठीक है। अब क्या हुआ उसके बाद, ये दो अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो ये वाला, एक ये वाला। अब जब 65, जो सिक्सटी, अ, सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट हुआ था ना कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें क्या हुआ, ये मल्टी मेंबर नेशनल कमीशन बन गया शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए। अब इस कमीशन में क्या हो गया, 5 लोग आ गए, 5 मेंबर आ गए, chairman, vice chairman of the commission, उसमें चेयरमैन भी थे, वाइस चेयरमैन भी थे, 3 और लोग थे, कुल मिला के 5 लोग थे। National Commission for Schedule Caste में अब कितने लोग हैं, 5 लोग हैं इस कमीशन के अंतर्गत। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 आया। क्या आया? एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003। इसने तो बहुत ही बड़ा काम किया। इसने क्या किया कि भाई ऐसा करते हैं, अब एस सी एस टी को अलग ही कर देते हैं, दोनों के कमीशन क्या करेंगे, अलग कर देते हैं। तो यहाँ जब दोनों कमीशन अलग करे गए उसी को, तो एक चला गया आर्टिकल 338 में और एक चला गया आर्टिकल 338 ए में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 338 में कौन गया और 338 में किसका। देखो 338 तो पुराना था ही, जब अमेंड हुई कोई चीज़, जब अमेंडमेंट हुआ तो उसके बाद क्या हुआ, अमेंडमेंट के बाद ये हुआ कि अब एक रहेगा कमीशन जो किससे डील करेगा, एक कमीशन डील करेगा आपका शेड्यूल। एक मिनट मैं टिक कर लूँ जरा, एक मिनट, वही मैं जानता था ऐसी गड़बड़ हो सकती है। National commission for schedule caste 338 article, national commission for schedule tribe 338 A article. तो भैया ये अमेंडमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये हमें याद रखना है। तो इसका हमें आंसर क्या रहेगा, इसका आंसर रहेगा एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 ने इन दोनों को अलग-अलग किया। अब कभी-कभी क्वेश्चन पता क्या आता है, फिर क्या आएगा कि national commission for schedule caste कब आया और शेड्यूल ट्राइब कब आया, तो तुम 2003 नहीं बोलना है उसमें, उसमें क्या बोलना है 2004। क्या बोलेंगे, 2004 में आया था, ये हमें याद रखना है। तो ये कब आया हमारा, 2004 के अंतर्गत आया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो national commission for S C and S T किस एक्ट से अलग हुआ था, किस अमेंडमेंट से, तो एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 से ये अलग हुआ था, ठीक है। और ये कब से लाइमलाइट में आया, मतलब कब ये फाइनली बन गया, तो आंसर रहेगा 2004 में ये फाइनली बन के तैयार हो गया। 2004 में ये फाइनली बन के तैयार हो गया। Eighty ninth amendment act 2003 replace this commission with the following with the effect from 2004, ये हमको याद है। तो सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट 1990 से क्या हुआ था, ये हमारा मल्टी मेंबर कमीशन बना, और एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट से ये एक 338 में चला गया, एक 338 ए में चला गया, एस सी एस टी दोनों अलग-अलग हो गए। सारे मेंबर्स को कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। पहली बात, प्रेसिडेंट ये सारी रिपोर्ट किसके सामने रखता है, पार्लियामेंट के सामने रखता है। और कमीशन को सारी पावर किसकी होती है, सिविल कोर्ट की कमीशन को सारी पावर होती है। अब आया national commission for scheduled tribes. National commission for scheduled tribe हम सभी लोग जानते हैं एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 से अलग हुआ था। एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 से अलग हुआ था, एक नया आर्टिकल बना था 338 ए। हम सब लोग इससे पहले पढ़ चुके हैं। National commission for scheduled tribe किसमें आ गया, आर्टिकल 338 ए में आ गया। हम लोग सब पहले जानते थे कि पहले क्या था, एक ही कमीशन था जो कि शेड्यूल ट्राइब्स और शेड्यूल कास्ट को देखता था। 2004 में after eighty ninth amendment act 2003 NCST was established by bifurcating the National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe. देखो एक चीज याद रखना, फिर से मैं बता रहा हूं, एटी नाइन्थ अमेंडमेंट हुआ था आपका 2003 में, उससे ये दोनों बॉडी दो पार्ट में टूट गई, एक एससी और एक एसटी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि national commission for schedule caste कब आया, तो हमें आंसर रखना है 2004। National commission for schedule tribe कब आया? 2004। 2003 नहीं लिखना है, 2003 में अमेंडमेंट हुआ था ये, लेकिन ये फाइनली बॉडी कब बनी थी? 2004 में। तो हमें ये चीज़ याद रखनी है 2004, ठीक है। एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2003 में आया था और ये बॉडी दोनों कब बनी अलग अलग? 2004 में बनी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए एक अलग से मिनिस्ट्री है जिसको बोलते हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। ये हमारी, ये कब आई थी? वन ट्रिपल नाइन में आई थी, again very important, one triple nine में आई थी मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, जो कि सीधे शेड्यूल ट्राइब्स को कंट्रोल करती है। National commission for schedule tribe consist of chairman, vice chairman और तीन other member appointed by president. उनकी सारी कंडीशन भी कौन अपॉइंट करेगा? प्रेसिडेंट। और कमीशन को सारी पावर होती है किसकी? सिविल कोर्ट की सारी पावर होती है national commission for schedule tribe को। फिर देखो इसमें एक लोकीज कमेटी भी आई 1965 में, भूरिया कमीशन आया 2004 में। अब एक आर्टिकल देखना है यहाँ, आर्टिकल नंबर 342। आर्टिकल नंबर 342 सब क्लॉज 1 यह बोलता है कि द प्रेसिडेंट में with respect to any state और union territory and where it is a state after consultation with the governor by a public notification specify the tribes और ट्राइबल कम्युनिटीज और पार्ट और ग्रुप जहां पे वो ट्राइबल कम्युनिटीज रहती हैं। तो आर्टिकल 342 सब क्लॉज 1 में, आर्टिकल 342 सब क्लॉज 1 में शेड्यूल्ड ट्राइब्स की डेफिनेशन दी हुई है, ठीक है। अब आया हमारा एक नया commission, national commission for religious and linguistic minorities. किसका? National commission for religious and linguistic minorities, ठीक है। इसको हम रंगनाथ मिश्रा कमीशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Ranganath Mishra commission, national commission for religious and linguistic minority also called as Ranganath Mishra commission. ये भी कब आया? ये भी 2004 में आया। तो national commission for SC, national commission for ST, national commission for religious and linguistic minority सारे कब आए? 2004 में आए। ये लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज को देखता था भारत के अंदर, ठीक है। और इसका नाम रंगनाथ मिश्रा कमीशन क्यों पड़ा? क्योंकि इसके जो पहले चेयरमैन थे वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, इसका नाम था रंगनाथ मिश्रा, ठीक है, वो इसको लेके आए थे। और यही रंगनाथ मिश्रा पहले चेयरमैन बने थे एनएचआरसी के, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के। Section two C of the national committees for minorities act, इन्होंने छह रिलीजियस कम्युनिटीज बताई जो माइनॉरिटी है, Muslim, Christian, Buddhist, Sikh, Parsi and Jain. ये minority community under section two C of the national commission for minorities act 1992।
इसके लिए अलग से आर्टिकल आया, आर्टिकल नंबर 350 बी। कौन सा आर्टिकल आया? आर्टिकल 350 बी। कॉन्स्टिट्यूशन में ओरिजिनली इसके लिए कुछ नहीं है, पहले तो ये समझ लो, क्योंकि भैया ये तो अमेंडमेंट से आया है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में तो इसके बारे में कुछ गिवन है ही नहीं। Originally the constitution of India did not make any provision with respect to special officer. Seventh amendment से एक्ट से इंसर्ट हुआ साढ़े तीन सौ बी आर्टिकल, जिसमें बताया गया कि स्पेशल ऑफिसर होना चाहिए for linguistic minorities appointed by the president of India. ठीक है, तो लैंग्वेज के बेसिस पे जो माइनॉरिटीज हैं उसके बेसिस पे हमारे पास 350 बी में एक स्पेशल ऑफिसर अपॉइंट किया गया। एक बात ध्यान रखना, ओरिजिनली इसमें कुछ भी गिवन नहीं था, चाहे रिलीजियस हो चाहे लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज हो। स्पेशल ऑफिसर को अपॉइंट कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेगा। Special officer appointed by president, ये अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट ले जाएगा पार्लियामेंट में। कॉन्स्टिट्यूशन ने कोई क्वालिफिकेशन, टेन्योर, सैलरी वैलरी कुछ डिसाइड बताया नहीं है, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं थी। ठीक है, ये बाद में आई है। इसका हेडक्वार्टर, कमीशन का हेडक्वार्टर इलाहाबाद में है। तीन है रीजनल ऑफिस है, बेलगम, कोलकाता और चेन्नई में तीन रीजनल ऑफिस हैं इसके। अब इसमें जो कमिश्नर होता है उसको असिस्ट करने के लिए डेप्यूटी कमिश्नर होता है और एक असिस्टेंट कमिश्नर होता है। और ये हमारा किस में आती है release of linguistic minority? Ministry of minority affairs. वो आती थी ट्राइबल अफेयर्स में, ये आती है माइनॉरिटी अफेयर्स में, ये हमें याद रखना है। ठीक है, तो ये हमने आज इसमें तीन हमने बेसिकली चीज़ें देखी हैं, तीन आ, वो देखे हैं अपने, एक तो national commission for schedule caste, एक national commission for schedule tribe और एक national commission for religious and linguistic minorities. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Do like, share and subscribe my channel and thank you very much.